Hey guys, my name is Naman and welcome back to our channel. तो गाइज, इस क्वारंटीन पीरियड में मैं आप लोगों के लिए कुछ फन टाइप का कंटेंट लेकर आया हूं और इस वीडियो को बनाने के लिए मैं कई दिनों से ट्राई कर रहा था लेकिन नहीं बना पा रहा था। तो गाइज, बिना किसी टाइम वेस्ट के लिए हम स्टार्ट कर लेते हैं what's on my phone 2020। तो मैं पिछले 2 सालों से OnePlus 6 को यूज़ कर रहा हूं and I am very happy with this phone, क्योंकि इस phone को जब मैंने पहली बार यूज़ किया था तब से लेके अभी तक इसकी परफॉर्मेंस सिर्फ बढ़ी है, कम बिल्कुल भी नहीं हुई है, क्योंकि इसमें आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिल जाते हैं एंड्रॉइड के और ऑक्सीजन OS के कारण ये phone और भी अच्छा फास्ट होता जा रहा है। तो अब मैं आप लोगों को ऑनेस्टली बता देता हूँ कि मेरे phone में जितनी भी एप्लीकेशंस होती हैं उसको मैं ऑर्गेनाइज नहीं करके रखता हूँ। पूरा क्लटर जो है आपको देखने को मिल जाएगा, सारी एप्लीकेशन इधर उधर है, लेकिन जस्ट फॉर the video मैंने सारी एप्लीकेशन को जो है ऑर्गेनाइज की है, अच्छे से फोल्डर्स में रखी है ताकि आप लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन कर सकूं। सबसे पहले मैं आप लोगों को मेरे लॉक स्क्रीन का वॉलपेपर दिखा देता हूं। कुछ इस तरीके से दिखता है, काफी मिनिमल और फ्लैट वॉलपेपर है। जनरली मैं इसी तरीके का वॉलपेपर यूज करता हूं जो थोड़े स्टॉक दिखते हैं। इसको अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो तो इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और फटाफट से इसको अनलॉक कर लेते हैं। तो गाइस, जो आप सबसे पहले देख रहे हैं ये होम स्क्रीन का फर्स्ट पेज है और इस पर आप जितनी भी एप्लीकेशन देख रहे हैं ये सारी वो एप्लीकेशन है जो मैं जल्दी जल्दी से ओपन करता हूँ। लाइक जनरली मैं ये सारी एप्लीकेशन जो है बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ, इसलिए मैंने इसको फर्स्ट होम पेज स्क्रीन पे रखा है। तो सारी ऐप्स के बारे में हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट काम कर लेते हैं। मैं अपने phone को फ्लाइट मोड पर डाल देता हूँ ताकि नोटिफिकेशन पॉपअप वगैरह ना हो। तो सबसे पहले ये जो आप फोल्डर देख रहे हैं, मैं इसको थोड़ा पास करता हूँ। सबसे पहले ये फोल्डर देख रहे हैं, ये है ऑफिस से रिलेटेड एप्लीकेशंस हैं। इसमें जो है मेरी 3 एप्लीकेशन सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली है स्लैक, दूसरी है हैंगआउट और तीसरी है जूम। तो सबसे पहले स्लैक जो है इसको हम मैसेजिंग एप्लीकेशन है, जितने भी मेरे ऑफिस के मेंबर्स हैं इसी पे बात करते हैं, ग्रुप मैसेजिंग होती है। प्लस इसमें कई सारे चैनल्स होते हैं जिसके थ्रू हम जो है अलग अलग टॉपिक्स पे बात कर सकते हैं। उसके अलावा हैंगआउट है, ये भी गूगल का प्रोडक्ट है एक और काफ़ी अच्छा है, इस पर भी कई सारी बातें होती हैं हमारी। और उसके बाद ये तीसरा एप्लीकेशन है, ये एक वीडियो चैट एप्लीकेशन है मीटिंग्स वगैरह के लिए, जो है जूम, और ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है अभी क्योंकि कॉन्ट्रोवर्सी में चल रहा है। इस पर जो है ऐसा बताया गया है कि बग वगैरह निकले हैं। तो ये जो 3 एप्लीकेशन है ये मेरे ऑफिस से रिलेटेड वाले जितने भी काम होते हैं सारे इसी पे होते हैं। उसके बाद जो दूसरी एप्लीकेशन है वो है भाई स्पॉटिफाई। ये मैं म्यूज़िक के लिए यूज़ करता हूँ क्योंकि ये एप्लीकेशन जो है मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगती है, क्योंकि इसके थ्रू जो साउंड क्वालिटी आता है वो मुझे ज़्यादा बेटर लगता है एज़ कम्पेयर टू जितने बाकी के अभी टाइम पे मार्केट में एप्लीकेशन है म्यूज़िक से रिलेटेड, इसलिए मैं स्पॉटिफाई को यूज़ करता हूँ। इसका UI भी मुझे काफ़ी बढ़िया लगता है। उसके बाद जो आप फोल्डर देख रहे हैं वो है भाई एंटरटेनमेंट से रिलेटेड। सबसे पहले है सावन, इसको भी मैं कभी कभी यूज़ कर लेता हूँ क्योंकि कई सारे ऐसे गाने हैं, स्पेशली हिंदी गाने जो स्पॉटिफाई में नहीं होते हैं वो आपको सावन में मिल जाते हैं, इसलिए मैंने सावन रखा है। उसके बाद है हॉटस्टार, ये जो है अब डिज्नी प्लस में कन्वर्ट हो चुका है। उसके बाद है यूट्यूब, जो सबसे ज़्यादा मैं यूज़ करता हूँ, अपनी भी वीडियोस देखता हूँ और दूसरे क्रिएटर्स के भी वीडियोस देखता हूँ।
वहीं पे है नेटफ्लिक्स। हाल फिलहाल में मैंने मनी हाइस्ट खत्म किया है, अब जो है मैं वाइकिंग्स वगैरह देख रहा हूँ। उसके अलावा यहाँ पे है प्राइम वीडियो अमेजॉन का, इसमें भी कई सारी सीरीज़ जो है अभी चल रही है, लेकिन टाइम नहीं मिल पाता है, बट जब भी मिलता है तो मैं जो है इसमें प्राइम वीडियो में जाके देख लेता हूँ। जो ये एप्लीकेशन आप देख रहे हैं टिकटॉक, I know इससे रिलेटेड कई सारे कमेंट्स आएंगे कि भाई तू टिकटॉक भी यूज़ करता है, बट मुझे इस बेसिस पे जज मत करना। हाँ, मैं टिकटॉक कभी कभी यूज़ कर लेता हूँ क्योंकि काफ़ी कॉमेडी वीडियोस जो है टिकटॉक पे हमें देखने को मिल जाती है। I think आप लोग भी इस चीज़ से लेकर एग्री करेंगे। उसके बाद है सुनो ऐप, ये अभी हाल फिलहाल में लॉन्च हुई थी, ऑडिबल ऐप है, यानी इस पर जो है आपको कई सारे पॉडकास्ट वगैरह मिल जाएंगे। जनरली वो पॉडकास्ट है जो हिंदी में अवेलेबल है। उसके बाद है वूट, इस एप्लीकेशन को मैंने रख रखा था असुर देखने के लिए। और लास्ट है अमेजॉन म्यूज़िक, इसको मैं यूज़ नहीं करता हूँ, बस पड़ा हुआ है क्योंकि अमेजॉन का मेरे पास सब्सक्रिप्शन है, तो ये भी जो है यहाँ पे रखा रहता है। उसके बाद है जीमेल एप्लीकेशन, इस पर मेरे जितने भी मेल्स हैं यहीं पे मैं एक्सेस करता हूँ। यस, मैं जीमेल यूज़ करता हूँ एज अ ईमेल। उसके बाद है एक और फोल्डर, ये है प्रोडक्टिविटी फोल्डर, और ये फोल्डर भी मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ आप जो तीन एप्लीकेशन देख रहे हैं ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी एप्लीकेशन है मेरे लिए। तो सबसे पहले इस फोल्डर में एप्लीकेशन है टिकटिक, और इसको मैं जनरली डेली बेसिस पे यूज़ करता हूँ क्योंकि ये एक टू do application है। इसमें जितने भी दिन भर के मेरे टास्क होते हैं वो मैं इसमें लिख देता हूँ, क्योंकि कई सारे ऑफिस से रिलेटेड या फिर यूट्यूब से रिलेटेड भी मेरे पास कई काम होते हैं जो छोटे होते हैं बड़े होते हैं, तो मैं भूल ना जाऊँ इसलिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। जैसे जैसे टास्क होते रहते हैं मैं यहाँ पर जो है इसको हटा देता हूँ ताकि मेरे को मेमोराइज रहे। उसके बाद यहाँ पर एप्लीकेशन आती है नोशन करके ये एप्लीकेशन है। ये एप्लीकेशन काफ़ी बड़ी एप्लीकेशन है, इस पर मैं सेपरेट वीडियो भी बना सकता हूँ क्योंकि इसमें जो है आप ऑलमोस्ट सारी चीज़ें कर सकते हो प्रोडक्टिविटी से रिलेटेड, चाहे आपको नोट्स लिखना हो या फिर टू do list बनानी हो या फिर आपको कुछ फाइनेंस से रिलेटेड कुछ शीट्स वगैरह बनानी हो, वो सारी चीज़ आप जो है नोशन में कर सकते हैं। उसके बाद है यहाँ पे डीप डैश, और इस एप्लीकेशन में आपको अलग अलग ब्लॉग्स देखने को मिलेंगे। ब्लॉग्स मतलब जनरली जो प्रोडक्टिविटी से रिलेटेड होते हैं या फिर सेल्फ इंप्रूवमेंट से रिलेटेड ब्लॉग्स होते हैं, वो सारे आपको ब्लॉग्स इसमें देखने को मिलेंगे। काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, प्लीज़ जाके इसको चेकआउट करना। उसके बाद है ट्विटर। भाई इस एप्लीकेशन को मैं जो हूँ काफ़ी ज़्यादा यूज़ करता हूँ, और अगर आप लोगों ने हमें फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ जाके फॉलो कर लो। अगर कोई भी डाउट हो तो आप मुझे डायरेक्टली ट्विटर पे जो है पूछ सकते हैं। उसके बाद है भाई ये फोल्डर, और ये जो फोल्डर है सबसे इंपॉर्टेंट फोल्डर है वो है गूगल का। और गूगल की एप्लीकेशन जो है मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। सबसे पहला रीज़न ये है कि भाई ये जो एप्लीकेशन होती है वो क्लाउड बेसिस पे चलती है, यानी अगर मैं कोई काम अपने डेस्कटॉप या फिर आईपैड पे कर रहा हूँ, उसको अगर मैं वहाँ छोड़ देता हूँ तो अपने मोबाइल पे भी कर सकता हूँ। तो काफ़ी अच्छे तरीके से काम करते हैं सारी ऐप्स। सबसे पहले है गूगल मैप्स, उसके बाद है ड्राइव, यहाँ पे सारी चीज़ें मेरी जो है अपलोड रहती है। उसके बाद है गूगल की ऐप, उसके बाद है एडसेंस, यहाँ पे मेरे वेबसाइट से रिलेटेड जो एडसेंस अर्निंग वगैरह होती है वो यहाँ पे मैं जनरली देख लेता हूँ, और यूट्यूब की भी अर्निंग यहाँ पे दिख जाती है। उसके बाद है ये ऑथेंटिकेटर करके एप्लीकेशन है, ये भी गूगल की एप्लीकेशन है, बट ये यूज़ होती है जब आप डेवलपमेंट वगैरह करते हो वेबसाइट डेवलपमेंट में या फिर SSH वगैरह को यूज़ करने के लिए। उसके बाद है डॉक, और गूगल डॉक को मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। जनरली अपनी सारी वीडियोज़ की स्क्रिप्ट मैं गूगल डॉक पर ही लिखता हूँ। बहुत सारी स्क्रिप्ट जो है आपको इसमें देखने को मिल जाएंगी, ये सारी जो है स्क्रिप्ट्स हैं वीडियोस की। उसके बाद है गूगल लेंस। उसके बाद है प्ले म्यूजिक, इसको मैं यूज़ नहीं करता हूँ। प्ले मूवीज़, इसको भी यूज़ नहीं करता हूँ। उसके बाद है डुओ, ये गूगल डुओ है, वीडियो चैट एप्लीकेशन है, इसको भी कभी कभी मैं यूज़ कर लेता हूँ। गूगल फोटोज़, ये सबसे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, जितने भी फोटोज़ मैं क्लिक करता हूँ phone के थ्रू डायरेक्टली जो है बैकअप इसमें बन जाता है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है। उसके बाद है गूगल एड्स, इसको भी यूज़ करता हूँ। वेबसाइट पर अगर मुझे ऐड वगैरह लगाने हैं तो मैं गूगल एड्स का यूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद है प्ले स्टोर, जहाँ से मैं सारी एप्लीकेशन डाउनलोड करता हूँ। गूगल न्यूज़, इसको भी मैं काफ़ी यूज़ करता हूँ क्योंकि टैक्स से रिलेटेड जितने भी न्यूज़ वगैरह होती है वो जनरली मैं गूगल न्यूज़ पे जो है देख लेता हूँ। और उसके बाद लास्ट एप्लीकेशन है कीप नोट्स, और ये एप्लीकेशन जो है इसको भी मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ। लाइक सबसे पहले मैं गूगल डॉक यूज़ करता हूँ, उसके बाद मैं गूगल कीप को यूज़ कर लेता हूँ। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो आइडियाज़ वगैरह जो हैं लिखे हुए हैं मेरे। जब भी मेरे दिमाग में मैं कहीं पर भी होता हूँ वीडियो आइडियाज़ होते हैं तो मैं फटाफट से यहाँ पर लिख लेता हूँ ताकि सिंक रहे, और कोई भी डिवाइस यूज़ कर रहा हूँ उससे हमें फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि ये क्लाउड बेसिस पर चलते हैं, तो फटाफट से जो है ये ऑटोमेटिकली सिंक हो जाते हैं। तो ये सारी गूगल की एप्लीकेशन है जो मैं डेली बेसिस पे यूज़ करता हूँ। उसके बाद है व्हाट्सएप, इसको तो भाई सभी खतरनाक तरीके से यूज़ करते हैं। उसके बाद एक और फोल्डर है जो है सोशल करके, इसमें वो सारी एप्लीकेशन है जो भाई सोशल मीडिया से रिलेटेड है, चाहे Instagram हो, Facebook हो। Instagram पे अगर आप लोगों ने फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस जाके फॉलो कर लो, क्योंकि मैं वहाँ पे लेटेस्ट टेक रिलेटेड जितनी भी न्यूज़ होती है वो फटाफट से डाल देता हूँ, या फिर जितनी भी चैनल पे एक्टिविटीज़ हो रही है वो सब कुछ जो है स्टोरीज वगैरह पे पोस्ट कर देता हूँ, तो प्लीज़ वहाँ जाके हमें फॉलो करो। उसके बाद है Facebook, इसको मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ, बट मेरा जो है पेज Facebook पे भी है तो वहाँ पे पोस्ट वगैरह डालने के लिए मैं Facebook एप्लीकेशन को यूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद है स्नैपचैट, इसको जो है मैं थोड़ा बहुत यूज़ कर लेता हूँ, फिल्टर्स वगैरह जो है इसमें मुझे काफ़ी बढ़िया लगते हैं। उसके बाद ये अगली एप्लीकेशन है वो है फीडली, इसको मैं यूज़ करता हूँ आर्टिकल्स वगैरह पढ़ने के लिए, क्योंकि ये एक ही जगह पे सारी वेबसाइट के आर्टिकल्स ला के रख देता है, आपको बस जाके फॉलो करना पड़ता है, फिर अपने आप जो है आर्टिकल्स आते रहते हैं। काफ़ी यूजफुल एप्लीकेशन है। उसके बाद है इनटैग्स, इनटैग्स को मैं यूज़ करता हूँ Instagram पे टैग्स वगैरह यूज़ करने के लिए। फिर है रेडिट, इसको मैं काफ़ी कम यूज़ करता हूँ बट मैंने रख रखी है। उसके बाद जो मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ वो है पिंटरेस्ट। इस एप्लीकेशन को मैं यूज़ करता हूँ आइडियाज़ वगैरह के लिए, चाहे यूट्यूब के थंबनेल्स हो या फिर कोई प्रॉप वगैरह यूज़ करने के लिए। लाइक ऑलमोस्ट आप सारे आइडियाज़ जो है पिंटरेस्ट पे जाके चेकआउट कर सकते हो, तो ये काफ़ी यूज़फुल एप्लीकेशन है। उसके बाद इस पेज की जो लास्ट एप्लीकेशन और सबसे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है वो है YT studio, यानी ये क्रिएटर स्टूडियो एप्लीकेशन है। यहाँ पे जितने भी यूट्यूब की एक्टिविटीज़ होती है, एनालिटिक्स होती हैं, सब कुछ जो है मैं यहाँ पे जाके चेकआउट कर लेता हूँ। मैं इसी एप्लीकेशन को यूज़ करके सारे कमेंट्स का रिप्लाई देता हूँ, तो सबसे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है जो भी यूट्यूबर्स ये वीडियो देख रहे हैं उनके लिए। उसके बाद नीचे जो है आपको यहाँ पे 5 एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगी। सबसे पहला है डायलर, उसके बाद है मैसेज, ये है गूगल क्रोम। यस, मैं ब्राउजिंग के लिए गूगल क्रोम को यूज़ करता हूँ, बहुत यूज़फुल है और सबसे फास्ट चलता है। उसके बाद है यहाँ पे कैमरा, गूगल कैमरा, और यहाँ पे है गैलरी।
अगला जो पेज है वो है भाई, इसमें भी कई सारी एप्लीकेशंस हैं। सबसे पहले है वॉली। इस एप्लीकेशन को मैं कई सालों से यूज़ कर रहा हूँ। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये मुझे सबसे अच्छी एप्लीकेशन लगी है जहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सारे प्रीमियम वॉलपेपर्स मिल जाएंगे। उसके बाद है आरोग्य सेतु, इसको मैंने रिसेंटली इंस्टॉल किया है, बहुत काम की एप्लीकेशन है, आप जानते होंगे कोविड-19 से रिलेटेड। और मैं आप लोगों को हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप इसको इंस्टॉल करो, क्योंकि इसको इंस्टॉल करने के बाद आप जो है पता लगा सकते हैं कि आपके एरिया इन्फेक्टेड है या नहीं है, कितना सेफ है। काफ़ी इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है। उसके बाद है भाई ये फोल्डर जो है फूड नाम से, जो अभी हाल फिलहाल में यूज़ नहीं हो रहा है, सब बंद है, लेकिन मैं यहाँ पे जोमेटो यूज़ करता हूँ और स्विगी जो है यूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे है गेम्स करके, गेम्स में मेरे पास दो गेम्स हैं और पहले सिर्फ एक गेम था, वो था PUBG mobile, लेकिन अभी लॉकडाउन के बाद मुझे लूडो किंग यूज़ करना पड़ा। उसके बाद ये जो आप एप्लीकेशन देख रहे हैं ये अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, ये हमारी Tech Plus Gadget की ही एप्लीकेशन है, यानी जो आप वेबसाइट देख रहे हैं हमारी Tech Plus Gadget की, उसी की मैं एंड्रॉयड एप्लीकेशन पर काम कर रहा हूँ, तो बहुत जल्दी जो है लाइव हो जाएगी, इसलिए मैं उसको खोल के नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि वो अभी इतने अच्छे से नहीं बनी है। उसके बाद ये जो आप फोल्डर देख रहे हैं ये है भाई फाइनेंस से रिलेटेड, और यहाँ पे वो सारी एप्लीकेशन मिल जाएगी जो मैं यूज़ करता हूँ अपने फाइनेंस में, जैसे HDFC bank की जो है एप्लीकेशन है, गूगल पे, पेटीएम और BOI mobile, phone पे। तो मैं जनरली गूगल पे और फ़ोन पे जो है एज अ UPI transaction के लिए यूज़ कर लेता हूँ, और फिर मुझे अगर वॉलेट के लिए यूज़ करना है तो मैं पेटीएम जो है यूज़ करता हूँ। अभी एक एप्लीकेशन मैंने यहाँ से हटा दी है, वो है ग्रो एप्लीकेशन। उसको मैं जनरली यूज़ करता हूँ इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड। यस, मैं इन्वेस्ट करता हूँ, मैं जनरली म्यूचुअल फंड पर जो है मैंने इन्वेस्ट कर रखे हैं, उसलिए मैं ग्रो एप्लीकेशन को यूज़ करता हूँ। उसके बाद भाई ये जो फोल्डर है ये है एडिटिंग से रिलेटेड, जितने भी मैं थंबनेल्स वगैरह बनाता हूँ या फिर फोटो एडिट करता हूँ तो ये सारी एप्लीकेशन को मैं जनरली यूज़ कर लेता हूँ। सबसे पहले है पिकआर्ट, उसके बाद है लाइटरूम। सबसे ज़्यादा जो है मैं लाइटरूम को ही यूज़ करता हूँ अपनी इमेजेस वगैरह को जो है एडिट करने के लिए। आप मेरे पर्सनल Instagram अकाउंट को भी जाके फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैंने काफ़ी अच्छी इमेजेस जो है एडिट करी हैं। उसके बाद है कैनवा, और इसको यूज़ करता हूँ मैं थंबनेल्स वगैरह बनाने के लिए, पोस्टर्स वगैरह बनाने के लिए। काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है और सबसे अच्छी चीज़ ये कि ये फ्री एप्लीकेशन है। उसके बाद है ओपन कैमरा, इसको मैं यूज़ करता था जब मैं अपने OnePlus से वीडियो शूट करता था। उसके बाद है काइन मास्टर, इसको मैंने रख रखा था जब मैंने एक बार एडिट किया था, उसके बाद से मैंने जो है इसको मैंने डिलीट ही नहीं किया है। उसके बाद आपको यहाँ पे मिल जाती है VSCO application. इसके थ्रू आप फटाफट से इमेजेस को काफ़ी अच्छे जो है फिल्टर्स लगा सकते हैं, काफ़ी अच्छे तरीके से जो है इमेज एडिट कर सकते हैं। तो अगला फोल्डर है टूल्स नाम से, और इस फोल्डर के अंदर ये जितनी एप्लीकेशन है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लाइक पहली एप्लीकेशन जैसे मी फिट है, इसको यूज़ करता हूँ मैं मी बैंड 4 को कंट्रोल करने के लिए, एनालिटिक्स वगैरह देखने के लिए। वहीं पे ये अगली एप्लीकेशन है मी बैंड 4 करके, यहाँ पे मी बैंड 4 के जो वॉच फेसेस है यहाँ पे आपको अलग अलग देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद अगला जेंडर फाइल शेयरिंग एप्लीकेशन है, सभी जानते हैं। उसके बाद है ट्रू कॉलर, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये जो लास्ट एप्लीकेशन है ये है कैमरा कैनन करके, इसको यूज़ करता हूँ अपने DSLR को कंट्रोल करने के लिए। उसके बाद जो अगला फोल्डर है वो है भाई शॉपिंग से रिलेटेड। यहाँ पे मेरे पास तीन ही जो है एप्लीकेशन मैं यूज़ करता हूँ। सबसे पहले फ्लिपकार्ट है, दूसरा है अमेजॉन और जो तीसरा है वो है मी स्टोर। उसके बाद जो अगला फोल्डर है वो है ट्रैवल करके। यहाँ पे वो सारी एप्लीकेशन हैं जो ट्रैवल के लिए काम आती हैं, जैसे चलो करके ये एप्लीकेशन है, ये जनरली MP में जो लोग रहते हैं उनको पता होगा, ये BRTS वाली जो बसेज होती हैं उसके रूट्स वगैरह जो है बताता है लाइव GPS के थ्रू। उसके बाद है वेयर is my train, ये एप्लीकेशन भी आप लोगों ने यूज़ की होगी ट्रेन स्टेटस वगैरह के लिए। उसके बाद है ओला, ये जो कैब के लिए मैं ओला यूज़ करता हूँ, उबर यूज़ नहीं करता हूँ। और जो लास्ट है वो है ओयो रूम्स। तो जैसे मैं अभी ट्रिप वगैरह पे गया था तो उस पर जो है मैंने इस पर होटल्स वगैरह देखे थे। तो ये सारी एप्लीकेशन जो मैं यूज़ करता हूँ इसको मैंने अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रखा हुआ है फोल्डर्स में। आप चाहे तो आप भी कर सकते हैं, मैंने अच्छे से आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिया है। उसके अलावा ऐप ड्रॉअर में अगर इसमें खोलूँ तो यहाँ पे आपको ऐसा कुछ ज़्यादा नहीं देखने को मिलेगा। जनरली मैंने सारी जो चीज़ें हैं वो होम स्क्रीन पे डाल के रख दी थी। तो ये सारी एप्लीकेशन मेरे phone पे इंस्टॉल है, मैंने आप लोगों को बता दिया है। तो अब जल्दी से ए रोल पे चलते हैं।
तो गाइस ये जितनी भी एप्लीकेशन मैंने आप लोगों को बताई सारी की सारी प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, आप वहां से जाके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो को हम यहीं एंड करते हैं। आप लोग प्लीज कमेंट में बताना कि ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करके ही जाना। उसके साथ अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस और ऐसी फन टाइप की वीडियो जो है मैं लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and peace.